नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कन्या राशि वालों, किसी के पीछे अपनी ज़िंदगी खराब करने से पहले एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अगर आप प्यार में हैं तो आप बहुत खुशनसीब हैं, लेकिन इसके आगे जो होता है वो अधिकतर मामलों में तकलीफ देता है। कैसे और कैसे बचें, दोनों ही बातें हम आपसे शेयर करेंगे। देखिए, आपको तो पता ही है कि भगवान श्री कृष्ण से ज़्यादा कोई सच्चा प्यार करने वाला दुनिया में हो ही नहीं सकता। यदि आपको कोई प्यार ठुकरा दे तब आप क्या करें? अगर कोई आपकी कद्र ना करे, आपको कोई समझना ना चाहे, आपको लगे जैसे आप हार चुके हैं, तब क्या करें? लेकिन उसके पहले एक बात जान लें, ये जो प्यार है वो सबसे प्यारा शब्द है और ये बंधन नहीं चाहता। प्यार का मतलब होता है स्वतंत्रता। प्यार बंधन नहीं है, क्योंकि जिस दिन आपको लगे कि सामने वाला व्यक्ति आपके प्यार में नहीं पड़ना चाहता, नहीं बंधना चाहता, तो उस दिन आप शायद टूट जाते हैं। कभी-कभी आपको लगता है कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है, करें क्या? कभी आप गलत रास्ता भी अपना लेते हैं, कभी ऐसा भी होता है कि आप छल करने की सोचते हैं, कभी बल का भी प्रयोग करना चाहते हैं। लेकिन जब प्यार में धोखा मिल जाए, प्यार एक तरफा हो, दो तरफा भी हो, लेकिन आपको जब लग रहा है प्यार है, असल में वो आकर्षण हो, ऐसा भी हो सकता है। या हो सकता है सामने वाले जो या वाले हैं आपके फीलिंग को समझ नहीं पा रहे, वो टाइम पास कर रहे थे, आप उसे अपना प्यार समझ बैठे। तमाम तरह की ऐसी चीज़ें होती है जीवन में जब आप बहुत टूट जाते हैं, अकेला पड़ जाते हैं। वैसे तो कोई भी दुनिया का ऐसा मोल नहीं जो प्यार को खरीद सके। जब प्यार खरीदा जाने लगेगा तब वो प्यार नहीं होता, वो होता है आपका मिसयूज कर रहा होता है। क्योंकि अभी बच्चे इतने आधुनिक हो गए हैं, महंगे महंगे गिफ्ट्स तोहफे देते लेते हैं, तो ये क्या है? आप चाहते हैं कि आपका जो प्यार है उसको आप दुनिया की सबसे कीमती वस्तु उपहार में दें, लेकिन जो प्यार है क्या वो सच में आपसे प्यार करता है या सिर्फ आपका इस्तेमाल कर रहा है? कभी-कभी लोग गलत पर्पस से भी प्यार का स्वांग रचाते हैं, लेकिन जब आप सच्चा प्यार किसी से करें और सामने वाला ना में जवाब दे दे, तब दिल टूट जाता है, तब आप एकदम से टूट जाते हैं। पर एक बात हमेशा ही याद रखिए, अगर सच में किसी से प्यार करते हैं तो उन्हें स्वतंत्र छोड़ दें, क्योंकि प्यार तो आप कर रहे हैं, ज़रूरी तो नहीं कि सामने वाला भी प्यार करे। जब इंसान को उसका प्यार नहीं मिलता तो उदास हो ही जाता है।
और वैसे शास्त्रों की माने तो प्रेम बंधन नहीं, मुक्ति चाहता है। प्यार का मतलब है किसी के साथ किसी को बंधना नहीं, बल्कि आज़ादी। इसलिए थोड़ा मुश्किल तो लगता है। बहुत बार हम आकर्षण में बंध जाते हैं और ये आकर्षण और ये प्यार दोनों ही दो चीज़ें हैं जिसमें बहुत बारीक सी अंतर है, लेकिन वो अंतर तो है। जब आप फूलों के बगीचे में जाते हैं या किसी अच्छी वस्तु को देखते हैं तो आपको लगता है आप दुकान में ही गए हैं, कोई चीज़ आपको अच्छी लगी, आपको लगता है वो ले लें, वो क्या है? वो प्यार नहीं है, वो आकर्षण है। आपको अच्छा लगा, आप चाहते हैं हम अपने पास रख लें, लेकिन प्यार के साथ ये नहीं होता। प्यार में देना होता है, प्यार में कुर्बानी होती है, लेकिन कुर्बानी मतलब दिल को बड़ा करना। एक बात हमेशा ही याद रखिए, आप अगर किसी से प्यार करते हैं तो सामने वाला भी प्यार करे ये तो ज़रूरी नहीं, लेकिन एक बात है, अगर सीधे शब्दों में कहें तो प्यार धन दौलत से कहीं बढ़कर है और प्यार वो ताकत है जो हर बंधन को तोड़ने की शक्ति भी रखता है। कभी-कभी गलत आकर्षण में बच्चे पढ़कर भी सोचते हैं कि हम प्यार में हैं, पर इस भटकाव से आपको बचना चाहिए। लेकिन अगर बुरा समय आ गया है, आपको किसी ने ठुकरा दिया है, बहुत हर्ट हुए हैं, बहुत ज़्यादा टूट चुके हैं, तब क्या करें? तब ऐसे में सबसे पहली बात, जब आपको लगने लगे कि बहुत गलत हो रहा है, कभी-कभी आप खुद को ही कोसने लगते हैं, कभी बहुत सारे मन में तमाम तरह के विचार चलने लगते हैं जो निगेटिव थॉट होते हैं, निगेटिव विचार होते हैं। क्या वो सही होता है? बिल्कुल नहीं। एक बात हमेशा ही याद रखिए, आप अकेले नहीं हैं, आपके साथ पूरा आपका परिवार है, आपके दोस्त हैं, आपके भाई बहन हैं, आपके माता पिता हैं। तो ऐसे में कोई भी लड़का हो या लड़की हो, जब भी आपको लगे कि बुरा टाइम चल रहा है, बुरा वक्त चल रहा है, आप ठुकरा दिए गए हैं, तो ऐसे में ये मत सोचिए किसी एक के ना बोलने से। अब ये तो ज़रूरी नहीं कि हर कोई हर किसी से प्यार करे। अब सामने वाले ने इनकार किया तो किया, अगर आप काबिल बन जाते हैं, जीवन में जो लक्ष्य पाना है आप पा लेते हैं, उस दिन सामने वाला या फिर जो जिसने आपको ठुकराया है ना, वो सामने से आकर या तो सॉरी कहेगा या तो लाइफ टाइम पछताएगा। तो क्यों ना हम समय का सदुपयोग करें, अपने अंदर छिपी हुई प्रतिभा को बाहर लाएं, हम अपने हुनर को तराशें और फिर अपनी मंजिल को पाएं। बहुत सारे बच्चे बहुत टैलेंटेड होते हैं पढ़ने में, लेकिन कभी थोड़ी सी चूक हो जाती है। ऐसे तो ये हार्मोनल प्रॉब्लम है, बच्चों में होती है। विपरीत लिंगी के प्रति थोड़ा आकर्षण होता है, लेकिन हर आकर्षण करने वाला चीज़ थोड़ा सा यहाँ पे बच्चे कभी-कभी बहक जाते हैं, लक्ष्य से भटक जाते हैं। प्यार करने के लिए हालांकि कोई उम्र सीमा बंधन नहीं होती, लेकिन फिर भी एक बार ज़रूर समझ लें। कभी कभी तो बच्चे खुद ही संभल जाते हैं कभी कभी पेरेंट्स अगर थोड़े से समझाते तो वो ठीक हो जाते हैं। लेकिन अगर आपको लगे कि आप अपने पेरेंट्स से नहीं शेयर कर पा रहे हैं, तब ऐसे में आप अपने आप को सिर्फ ये सोचें ठीक है आपने किसी से प्यार किया है, लेकिन उसके आगे क्या? आपको उनसे विवाह करना है, मान लेते हैं आप बालिग हैं, लेकिन आप विवाह करने के बाद उसके साथ कहाँ रहिएगा, उसे क्या खिलाइएगा, उसे कैसे रखिएगा, उसके लिए तो आपको अपना फ्यूचर ठीक करना है ना। आप अपने भविष्य, अपने ब्राइट फ्यूचर को लात मत मारिए, क्योंकि यहीं से तो आपकी लाइफ शुरू होती है। प्यार करते हैं अच्छी बात है, लेकिन हर समय प्यार में डूबे रहना, सपने सजाना, ऐसा करने से क्या होगा, एक तो पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, चीज़ों से भटकाव हो जाएगा, आप अपने लक्ष्य को नहीं प्राप्त कर पाएंगे। तो ऐसे में अगर आप जिससे प्यार करते हैं वो भी आपसे सच्चा प्यार करे तो वो आपको समझाएगा, आपके जो सीमाएं हैं, आपके जो लक्ष्य हैं, उसकी तरफ प्रेरित करेगा। वरना बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं बेमतलब के टाइम पास करके आपका समय बर्बाद कर सकते हैं। तो संभलना आपको है। हर समय तो आपके माता पिता हर बात आपकी जानते नहीं हैं, हर समय आपको गाइड नहीं कर सकते। तो ऐसे में आप अपने जीवन में क्या करना चाहते हैं? बहुत बच्चे हैं साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, कोई इंजीनियर बनना चाहते हैं, डॉक्टर बनना चाहते हैं, सेना में जाना चाहते हैं, तमाम तरह के अभी तो बहुत सारे ऑप्शन हैं। ऐसे में क्या करेंगे? जब भी आपको लगे तो आप समझ लीजिए आप अकेले नहीं हैं। अपने पेरेंट्स से बात करें, अगर दिल टूटे तो कॉन्फिडेंस में रहिए, कभी भी दिल छोटा मत कीजिए। जिस दिन आप सर झुकाएंगे उस दिन दुनिया और आपको झुकाएगी, इसलिए बिल्कुल कॉन्फिडेंट रहें। लोग क्या कहते हैं, लोग दो चार दिन में बातें भूल जाते हैं। लोगों की बात को पकड़े रहेंगे तो आगे नहीं बढ़ पाइएगा। और वैसे भी कन्या वाले बहुत बुद्धिमान होते हैं, तो ऐसे में हमेशा कॉन्फिडेंस में रहें, अपने आत्मविश्वास को बनाए रखें, नहीं तो आप टूट जाएंगे। इसलिए टूटना नहीं है आपको, आपको तो मंजिल पाना है। किसी भी चीज़ को करने में जल्दबाजी ना करें, बिल्कुल शांत होके संभलिए। और आपको लगे कि नहीं परिवार में आपको कोई नहीं समझ पाएगा, नहीं कर पाएंगे आप बातों को शेयर, तो एक कोरा कोरा कागज़ यानी कागज़ कलम लें, सारी बातें लिख दें। आंखों से आंसू निकलती है, निकलने दे, वह जाने दे, क्योंकि जितना ज़्यादा बहेगा उतना ही मन हल्का होगा। फिर उसे फाड़ कर फेंक दीजिएगा। टेंशन कभी मत लें, क्योंकि हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होता है। और ये मत सोचिए कि आपकी दुनिया इतनी ही है, आपकी दुनिया तो अभी शुरू हुई है, आप तो अभी बच्चे हो, आपको बहुत कुछ जीवन में प्राप्त करना है। तो वैसे जब ज़्यादा मन विचलित हो तो सो जाइए कुछ देर। जब आप सोकर उठेंगे ना, आप देखिएगा आपका मन हल्का रहेगा। और दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं जिसका जिस भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ना हो। और आप कन्या वाले वैसे भी बुद्धिमान होते हैं, बुद्धदेव बहुत बुद्धि देते हैं, तो ऐसे में आप संभल भी जाते हैं। लेकिन एक बात है, टेंशन के बजाय ये सोचिए आगे कैसे बढ़े, क्या करें कि आज जो आपको ठुकरा रहा है कल वो खुद आपके पास आए। आपको ये करना है। तो उम्मीद है आप अच्छा करेंगे और बहुत तरक्की कीजिएगा। जिस दिन मंजिल मिल जाए उस दिन कमेंट जरूर कीजिएगा। हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव। धन्यवाद।